हेलो एवरीवन गुद इवनेंग कैसे हैं आप सब वेलकम तो माई चानल और अभी हो रहा है इविनिंग का डाइम तो यहां पर देखी करीब साड़े तीन बज रहा था साड़े तीन करीब हो रहा था और मैं जस्ट खेट से आई थी और यहां पर मामा जी जो जिंगा है ना भीलोल iph pueda थे थे थोड़ा सा बड़ा था ओजिंगा तो यहीं लिये थे तो उसी को साफ करना था और यहां पर ना मैं जा रही थी पानी लेने के लिए और फिर यहां पर फिर दिखा रहे थे हैं आपको वो मैं दिखा देती हूं एक बार करके तो मामा थोड़ा सा हस रह थ और यह जो ज्गा वैससे तो काफी महनगा होता है तो इसी वज़ए से वैससे भी ज्गा पॉस воспρεां नहीं खूते हैं कभी कवर मचले लेते हैं कूंकि मOT मोचले से हो कॉते हैं कुछ ना कुछ भी और यहां पर दीखें किया लोग थे हुह भोरे हैं हिंदी में पता नहीं लेकिन बहुत लंबा-लंबा था तो भही मैं यहां पे दिखा रही थी और यह जिंगा जो है ना यह थोड़ा सा बड़ा था ना तो इसी बज़े से इसका जो मुंडी था उसको कट करके उसका छिलका निकालके फिर हम लोग यहां पे रख रहे थे कड़ समय पे पानी थोड़ा सा ले आए थे तकी जलड़ी से हो जाएगा और हाथ भी खरब नहीं होगा तो पता हिसी बज़े रहे थे कि इस तरश सी नीकलो कर पर करके mejorar इससी इन अब यहां पे बुगा आयए थी तो आप लोग सुचेंगे कि क्या मैं आ आ ऐसे कर रहे हूं यहां पे ना मैं अपनी जो घर की मुर्गियां है ना उन्हें को बुला रहे थी क्योंकि वो सब यह खाते हैं ना चुरा-चुरा मचली या जेंगा कुछ भी होता है तो वही वो लोग खाते हैं तो उन्हें को देने के लिए मैं यहां पे उन्हें को बुला रहे थी क्योंकि वैसे भी तो यह फेंकना है क्योंकि छिलका तो वैसे हम लोग छिलके फेंक देंगे तो वसी वज़े से यहां पे मुर्गी को हम लोग बुला के दे रहे थी और मुर्गी यहां पर आ भी चुकी थी और ना हम यहां पर जो बिल्ली दिख रही है ना बिल्ली वो सब डरा के उन्हें को वही अकेली खा रही है यहां पर और वो सब डर रहे हैं फिर चले जा रहे हैं आ रहे हैं और फिर से चले जा रहे हैं और यहां पर बता रहे थे, तो हम bस सुना रहे थे दोनों मामा भाझी यहांपे बात करती वार ऎप IELS कर रही है जो छिलका हम लोग दे दिए थे तो बस अबी इसको जल्दी से हम लोग साफ कर लेंगे तो ब्लोग भी बने रही है और चैनल पर ऋमयारा है ल भी चैनल को सब्सक्राइब कर डीजेगा और बेल आइक न को भी प्रेस कर दीजेगा मेरी डेली ब्लोग देखना चाहते हैं तो और अपने फ्रेंज के साथ भी शेयर कर सकते हैं वीडियोज मेरी ब्लॉग को तो बस ब्लॉग पर बने रहीए फिर मिलूंगी अभी थोड़ी दिर बाद आपसे ये साफ करने के बाद तो अभी यहां पे सारा जितना भी जिंगा था हम लोग अच्छे सी उसका छिलगा निकाल दिये थे और साफ कर दिये थे और यहां पे न मैं यहां पे ज़ाड़ो लगा रहे थी क्योंकि जितना भी यह था ना उसको मुर्गी को देना था तो यहां पे ज़ाड़ो लगा के एक कोने में डाल दूंगी ताकि इधर उधर ना हो और वो सब आएंगे ना मुर्गी बगएरा तो वो सब भी इसको खा लेंगे आसाने से तो इसे वज़े से यहां पर जाड़ू लगा दी हूँ और यह जितना भी जगा है उसको पूरा अच्छे से साफ कर दूँगी हटा के और यह जो बोरा है उसको साइट में रख दूँगी बाद में धूलने के लिए क्योंकि पूरा स्मेल कर रहा था ना जैसे मचली वगरा जैसे स्मेल करता है तो इससे वज़े से उसको साइट में रख दूँगी और यह पानी और इसको लेके फिर धूलने के लिए चली जाओंगी और फिर अच्छे से उसको अभी धूलना है पानी को फिंग दूंगी और बस अभी यहाँ पी आ गए हो धूलने के लिए जो पानी था उसको मैं इधर साइट पे फिंग दे हूँ क्योंकि सामने जहां पर थोड़ा सा रास्ता है ना तो उधर फिर रोड़ पर चला जाता है पानी और स्मेल भी कर रहा था तो फिर डाट पड़ती तो इसी वज़े से और अभी मैं इसको दो तिन बार इसी तरहें अच्छे से साफ करके धोलूंगी क्योंकि थोड़ा सा मतलब ऑईल ओईल टाइप लग रहा था हाथ भी और थोड़ा सा गंदा भी था गंदा मतलब कि पूरा अच्छे से साफ करना था तो इसे वज़ेसे दो तिन बार मैं इसको अच्छे से पानी पूरा चेंज करके पूरा अच्छे से इसको धोलूंगी और ड्रम पे जो पानी है ना पूरा अच्छे से साफ कर दी हूँ और यहां पे थोड़ा सा पानी लेके आ गई थी और उस फिनाइल डाल दी थी मैं और उसको यहां पर डाल के फिर जाड़ो लगाँगी क्योंकि अभी तो गोबर पजली पाई है वो नहीं हो सकता है ऐसे थोड़ा सा डाल के इसको डाल के फिर अच्छे से जाड़ो लगा दूँगी ताकि फिनाइल का स्मेल से ना मतलब कि जो मख्यां बैठ जाते हैं नॉन वेज या कहीं पी भी जिसे मचली वगएरा का वो होता है तो मख्यां बैठ जाते है ना तो अभी यहां पे नहीं बैठेंगे पूरा अच्छे से मैं पा चुकी थी तो अभी मैं यहां पे जो जिंगा है उसको फ्राइ करने के लिए यहां पे थोड़ा सा हल्दी डालोंगी और फिर थोड़ा सा नमक और मिर्च डालके उसको अच्छे से मिक्स कर लोंगी और वैसे तो मिर्च डालने पे ना थोड़ा सा चिपक जाता है मचली इस उनको पसंद नहीं इसी वजह से डाल नपड़ रहा है और मैं हाथ से जब भी तीखा का कुछ भी मिल चीए मुझे बहुत डर लगता है क्योंकि हात में इतना जलन होता है कि पुरा बहुत भवाता है ठाहता है हात तो इसी वजह से और अभी यह हो गया है और मैं नहा ली हूँ क्योंकि खेट से आई थी तो पूरा dust टाइप का जीब सा लग रहा था और मुझे मचली भी साफ करना था जिंगा साफ करना था तो इसी वज़े से मैं नहाई भी नहीं थी और बस अभी यहाँ पर जो कपड़ा था बुवा धो दी थी गरम पानी में भी बिखो दी थी तो बुवा साफ करके फिर सुखा दे थी और यह अच्छे से पूरा पूरा साफ हो गया है गरम पाने से साफ किए थे तो इसी वज़े से बहुत अच्छे से साफ हो गया है और उसको फोल्ड करके जो छपर का जो लकडी का वो दिख रहा है ना उसी पर मैं रख दूँगी और यहां पर देखिए जिंगा जो मैं फ्रीज भी रख दी थी और फिर नहाने चली गई थी तो इसी वज़े से यहां पर मैं ले आए हूँ और पूरा थोड़ा सा जम गया है और यहां पर देखिए इंडेक्शन पर मैं पैन रख दी हूँ थोड़ा सा ओईल डालूंगी इस पर और ओईल जब गरम हो जाएगा पूरा चारो तरफ इसी तर रही फैलाऊंगी और फिर ओईल गरम हो जाएगा तो तब तक वेट करूंगी और यहां पर देखिए यह जो जिंगा है ना उसको थोड़ी दिर में इसी तर मिक्स कर लेती हूँ क्योंकि फ्रेज पर था तो थोड़ा सा ठंडा हो गया है तो इसी वज़े से और यहां पर ओईल गरम भी हो थोड़ा सा डाली हूँ और ट्राइ कर रहे थी चिपके आकी नहीं वैसे तो पैन बहुत अच्छा वाला नान स्टिक वाला है चिपक नहीं रहा था लेकिन फिर भी मुझे थोड़ा सा डल लग रहा था इसी वज़े से और बस इसको थोड़ी दिर इसी तरह ही भून लेना ह इसको एक प्लेट में और हल्दी और मिर्च जो डाली थी ना मिक्स कर रहे थी तो तभी पूरा धीरे-धीरे ओईल में छोड़ने लग रहा है पूरा जम रहा है पूरा जितना भी मसाला में मिक्स की थी और बस यहां पी अच्छे से फ्राइब हो गया है इसको निकाल के मैं फिर से इसी तरह दुबारा और थोड़ा से जादा डालूंगी और फिर उसको फ्राइब कर लूंगी और बहुत ना पूरा अच्छे से फ्राइब करूंगी दो बार अभी इसको डाली हूं और फिर इसको थोड़ी दिर इसी तरह ही प्राइब करूंगी और कम से कम यह भी लाइट चला गया था तो मैं यह जो पैन पे था ना जितना भी था जिंगा उसको फिर जेंच करके कड़ाई मैं फिर बाद में बना ले थी तो अभी यह हो गया है यहां पर देखिए तो मैं इसको फिर निकाल दोंगी और फिर तीसरी बाद जब डालूंगी तभी फिर ब बार मैं आपको दिखाऊंगी यह तीन छोटा सा प्यास जिसको मैंने कट कर लिया है और यह दाल말शे नी को जींदि अब जाती मेर्च क्याला में लाले और यह थोड़ा सा द्रख जिसको आपके रखने रखने हैं और यह कोइछे लह ? इसको मैं पीश लोंगी सिल्वर्ट्टे से और फिर पिसने की बार मैं आपको दिखाऊंगी यह पानी पानी पूरा हो गया है सारे में यह दाल जीनी और अधरक को एक ही साथ मैंने पीश लिया है और यह लसून और मिर्च सुखे वाली जलाल मेच वही इसको भी एक ही 70 पीस लिया है और यह प्याज है जिसको मैं थोड़ा सबस थोड़ा सबस souvent का सब Whoa फिस्द फिसी हो जैसे की पूरा थोड़ा सब्यास भी खड़ा खड़ा है उसी तरह देखी पानी पूरा कितना इसमें से चेंज कर लिया था और इसमे जितना भी पैन में जितना भी था इस पर डाल के फिर इस पर फ्राइप higher ली थी यह वाला जिंगः ख़ाग़ना जो मैं mixt करके जिंगा पर हल्दी और नमक जो मिक्स करके की थी वही यहां पर लगा हुआ है तो मैं इसी वाले पर ही बनाऊंगी चेंच नहीं करूंगी ओइल क्योंकि पूरा वेस्ट हो जाएगा तो इसी वज़स से तो अब थोड़ा सा ओईल गरम होने के लिए छोड़ दूंगी और यहां पर देखिए यह पूरा अच्छे सी फ्राय हो चुक तो मैं थोड़ा सा सरसो डाली हूं और फिर उसके बाद जितना भी मसाला पीसके रखी थी वह सारा इसमें डाल दोंगी एक एक करके नहीं डालूंगी और फिर उसको अच्छे से भून लोंगी क्योंकि जो हल्दी और वो सब थाना वो थोड़ा सा जलने के टाइप होने वा टमाटर रैड करूंगी और इसको भी थोड़ी दिर उसी तरह ही भून लेना है पूरा अच्छे से जब तक पक जाएगा तब तक और पूरा अच्छे से मैं यह ना नॉन वेज जिस तरह बनाते हैं उसी तरह ही बना रहे हूं और बस यहां पर टमाटर पक चुगा था तो म मसाला डाली हूं और फिर थोड़ी देर इसको चला लूँगी अच्छे से और फिर यहां से देखिए थोड़ा सा काला काला दिख रहा था ना तो मैं यहां पर थोड़ा सा दूर से दिखा रहे थी क्योंकि जब मैं बना रही थी मुझे तो यलो दिख रहा था लेकिन कैमेर फ्रीपे थोड़ा सा black-black दीख रहा था था तो फूरा सा जीब लग रहा था मुझे तो इसी वज़ा से गूमा के दिखा रही थी और अभी मैं नहीं थोड़ा सा गरम मसाला डाल के पर जिंगा को डाल दिया है और उसके बाद इसको अच्छे से mix कर लेना है नमक में यहां पे तो इसी वज़े से और बस यह उबल चुका है उबलने के लिए छोट दी थी अभी उबल चुका है और बस रेडी हो चुका है और बाद में में नमक डाल दे थी क्योंकि मुझे तुरह से डर लग रहा था कि ज्यादा नमक कहीं लग जाएगा ऐसे करके और यह अच्छे से बन चुका है तो आज का जूबी था मैं खाना बना चुकी हूं और खाना दे भी दी हूं और आज ना मेरा हाथ पूरा बहुत जलन हो रहा है क्योंकि पीसी थी बहुत जल रहा है मेरा हाथ आज मिट्स भीकट करती हूं ना तो फिर जलन होने लगता है चाकु से भीकट करती हू तो भी और आज तू PC हो पताने क्या होगा हद बहुत जल रहा है मेरा तो बस आज कब लोग यहीं पे एन कर रहे हूं वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दिशेगा और चैनल पर न्यू है तो प्लेज सब्सक्राइब कर दिशेगा और फिर कल मिलेंगे और एक नए और